आपको याद होगा राजीव गांधी जी ने एक बार बोला था कि अगर सौ रुपए ऊपर से चलते हैं तो पंद्रह रुपए नीचे पहुँचते हैं, पचासी रुपए भ्रष्टाचार में चले जाते हैं। पचासी रुपए भ्रष्टाचार। और राजीव गांधी जी ने तीस चालीस साल पहले बोला था, उन्नीस सौ छियासी में बोला था उन्होंने ये कि पचासी रुपए जो है भ्रष्टाचार में चले जाते हैं, पंद्रह रुपए जनता पे खर्च होते हैं। मैंने क्या किया है? मैंने आपके टैक्स के पचासी रुपए चोरी होने से बचा लिए, बस ये किया है मैंने। अब ये पचासी रुपए जो चोरी होने से बचाए मैंने, इन पचासी रुपयों में से पचहत्तर रुपए मैं आपके स्कूल बनाने में खर्च कर देता हूँ, मैं आपके अस्पताल बनाने में खर्च कर देता हूँ, आपकी सड़कें बनवा रहा हूँ, सारी कॉलोनियों में सीवर की पाइपलाइन डलवा रहा हूँ, नालियाँ बनवा रहा हूँ, गलियाँ बनवा रहा हूँ, पाइप पानी की पाइपलाइन डलवा रहा हूँ। ये सारे काम जो पचासी रुपए भ्रष्टाचार से बचाए मैंने, उसमें से पचहत्तर रुपए इस पे खर्च कर देता हूँ काम करवाने पे, और जो दस रुपए बचे उससे आपकी टिकट फ्री कर देता हूँ, उससे आपकी बिजली सस्ती कर देता हूँ, उससे आपका पानी सस्ता कर देता हूँ, उससे आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, स्कूल में पढ़ाई मुफ्त कर देता हूँ, उससे आपके अस्पतालों में दवाइयाँ टेस्ट मुफ्त कर देता हूँ। उससे हम ऐसी योजना ला सकते हैं कि दिल्ली में अगर किसी का भी एक्सीडेंट होगा तो दिल्ली सरकार उसका सारा इलाज मुफ्त कराती है। तो अगर मैंने जो पचासी रुपए भ्रष्टाचार में जा रहे थे उनको बचा के कुछ पैसे से आपके स्कूल, अस्पताल, बिजली, पानी, सीवर लाइन डलवा दी और कुछ पैसे से आपको सहूलियत दे दी, आपकी बिजली सस्ती कर दी, आपका पानी सस्ता कर दिया, आपको आपको फ्री ट्रैवल, यात्रा फ्री कर दी, इसमें मैंने गलत क्या किया? मैंने तो भ्रष्टाचार रोका है ना। तो फिर मेरा, मैं इस, ये तो इसका तो स्वागत होना चाहिए, सब लोगों को इसका स्वागत करना चाहिए, इसका विरोध नहीं करना चाहिए, पार्टी से ऊपर उठ के इसका सबको स्वागत करना चाहिए।